Ankita Lokhande, जी हाँ। अरे ankitalokhande चुप हो जाओ भैया, तुम तो मतलब हद हो गई, एक ही बात तुम रोज करती हो। और क्या कहना क्या है Ankita का Vikki से? I am feeling ignored, I am feeling this, I am feeling that. मतलब रोज एक ही बात Ankita कैसे कर लेती हो? तुम्हारे पास Vikki से लड़ने के लिए कोई बात नहीं है, कोई मुद्दा नहीं है, तो अब तुम ये फील कर रही हो कि तुम इग्नोर हो रही हो। भाई वो घर के अंदर आया है बंदा, घर के लोगों से मिल रहा है, बात कर रहा है, अपनी टीम बनाने की कोशिश कर रहा है, वो खेल रहा है, जब तुमको ज़रूरत है वो तुम्हारे साथ है। अब वो 24 घंटे तो हाथ में हाथ डाल के नहीं बैठ सकता ना ऐश्वर्या और नील के जैसे। और ऐश्वर्या और नील के जैसे अगर वो बैठ गया घर में तो फिर वो दिखेगा नहीं, फिर जो उसका गेम है वो सारा गेम बर्बाद हो जाएगा। तो एटलीस्ट उसको खेलने दो ankitalokhande। तुम्हारा जब मन करता है तुम जाके लोगों से बात करती हो, तुम्हारा जब मन करता है तुम हंसती हो, खेलती हो। लेकिन नील के साथ, अ, अ, Vikki के साथ तुम जब भी बैठती हो तुम यही कहती हो I am feeling ignored. अरे कहाँ वो इग्नोर कर रहा है? मतलब हम तो जितना टाइम देखते हैं हमें नहीं इग्नोर करता हुआ दिखता। हाँ वो सभी के पास होता है, ये बात सच है, और ये तुमको पता भी है आई थिंक। ये तुमने स्टेज पे ही बात बोली थी कि Vikki सभी से बहुत जल्दी मिक्स हो जाएगा, घुल जाएगा, मिल जाएगा। लेकिन जब वो यहाँ पे घुल रहा है, मिल रहा है, लोगों से बातचीत कर रहा है, तो इतना क्या है भाई, तुम्हारा ही हस्बैंड है, एक ही घर में रह रहे हो। अब इस बात को लेके फिर से Ankita का नया ड्रामा शुरू हो गया और BIGG Boss ने फिर से प्रोमो काट दिया। वहाँ पे Vikki भी कहता है कि भाई तुम्हारी ये, तुम्हारी वो, तुम्हारी ऐसा, तुम्हारा वैसा, तुम्हारी ही बात है सिर्फ। I was nowhere, कि मैं ना कभी कहीं था और ना कहीं हूँ, कि तुम ही तुम हो बस। और एक हमारा जो रफ पेज था उसके बाद में भी Vikki ने बात करनी चाहिए, लेकिन Ankita ने वहाँ पे काट दिया कि हमारी बात घुमा फिरा के वहीं पे क्यों आ जाती है। Ankita तुमको समझना चाहिए क्योंकि उस टाइम पे Vikki तुम्हारे साथ खड़ा था और वो आज भी तुम्हारे साथ खड़ा है। वो तुमको ना रोकता ना टोकता, तुमको जो करना होता है तुम करती हो, तो कम से कम उसको भी करने दो ना वो जो कर रहा है। हर बार एक ही बात लेके आती हो जिस बात में कोई दम ही नहीं है। बाकी आप लोग लिखना क्या आपको Ankita सही लगती है, कमेंट करके बताना Vikki और, अ, Ankita वाले मैटर में।